नमस्कार दोस्तों, Him Today में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे जो हिमाचल इलेक्शन विभाग में पीएन के पदों के लिए भर्ती निकली है उसकी पूरी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी। दोस्तों ये दसवीं पास के लिए है और इसमें किसी भी प्रकार का टेस्ट नहीं है, मेरिट बेस पे सिलेक्शन होगी और इसमें जो कैटेगरी वाइज वैकेंसीज हैं उसकी भी जानकारी आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगी और एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना है वो भी इस वीडियो में आपको बताया जाएगा। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को देखते रहिए। दोस्तों अगर आप नए हो तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बेल दबाएं ताकि आपको आने वाली वीडियो की जानकारी सबसे पहले मिलती रहे। तो दोस्तों एप्लीकेशन फॉर्म देखते हैं। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्म है जो कि हिमाचल प्रदेश निर्वाचन विभाग ने जारी किया है एडवर्टाइजमेंट। ये तेईस जून को रिलीज़ की गई थी और इसमें जो पीएन है क्लास फोर जिसको कि 275 डेली मिलेगा, उसमें चंबा में एक वैकेंसीज है जनरल के लिए, मंडी में एक वैकेंसीज है एससी कैंडिडेट के लिए, लाहौल स्पीति में दो वैकेंसीज हैं जनरल और एससी के लिए, सिरमौर और किन्नौर जिले में एक एक वैकेंसीज हैं ईडब्ल्यूएस के लिए। तो इसके अलावा यहाँ पे चौकीदार क्लास फोर के लिए भी वैकेंसीज हैं और इसमें जो पे स्केल रहेगा वो टू सेवेंटी फाइव रुपये डेली रहेगा जो कि सेम है दोनों में। तो बिलासपुर और सोलन में एक एक वैकेंसीज हैं जो कि जनरल कैंडिडेट के लिए रिजर्व है। तो कुल मिला के इसमें आठ वैकेंसीज हैं। आप किसी भी ज़िले में हो तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। जैसे कोई मंडी का हो चंबा में भी अप्लाई कर सकता है, चंबा का मंडी में भी अप्लाई कर सकता है, तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हो। अब इसमें जो इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया हम यहाँ पे आपको बताएंगे, इकतीस जुलाई 2020 तक आपको इसमें अप्लाई करना है। कैसे अप्लाई करना है वो हम वीडियो के अंत में आपको बताएंगे। सबसे पहले 18 से 45 साल के सभी युवा इसके लिए योग्य हैं और आपकी जो एज है वो कैलकुलेट की जाएगी 1 जनवरी 2020 को। 1 जनवरी 2020 का इसका क्राइटेरिया माना जाएगा, उस पर आप कैलकुलेट कर सकते हो अपनी एज को। उसके अलावा पाँच वर्ष की छूट मिलती है जो कि S C, S T, O B C, ward of freedom fighter और हिमाचल प्रदेश में जो फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट हैं उनके लिए सिर्फ हिमाचल की कैटेगरीज इसमें अलाउ होगी। उसके अलावा जो असेंशियल क्वालिफिकेशन या अनिवार्य योग्यताएं जिसे कहते हैं वो आपका किसी भी मान्य मान्यता प्राप्त स्कूल बोर्ड या संस्थान से मैट्रिक पास होना चाहिए। उसके अलावा भर्ती के लिए आपको जो भर्ती होगी वो क्लास फोर पद के लिए इसमें की जाएगी और जो डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है ये सभी के लिए मान्य है, ये तो सभी को मालूम होता ही है। इसके अलावा आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म हम दिखाएंगे उसके साथ आपको अपने जो प्रमाण पत्र होता है, सर्टिफिकेट होता है और जो कैटेगरी के सर्टिफिकेट होते हैं उसको भेजना है। किस एड्रेस पे भेजना है ये एड्रेस यहाँ पे दिया है। यहाँ पे हिमाचल प्रदेश निर्वाचन विभाग block number thirty eight S D A complex Kusumpatti Shimla one seven one double zero nine.
यहाँ पे भेजना है। 31 जुलाई 2020 से पहले पहुँच जाना चाहिए। अगर आपका ये अगस्त में पहुँचता है तो ये रिजेक्ट होने के पूरे चांस है, यानी कि 31 जुलाई से पहले ही आपको ये फिल करके भेज देना है। स्पीड पोस्ट से भेजोगे तो जल्दी पहुंच जाएगा। और इसमें जो एप्लीकेशन फ्री फ़ी है, आपकी परीक्षा शुल्क है, वो पूरी तरह फ्री है। इसमें किसी भी प्रकार का परीक्षा शुल्क नहीं है, आपको फ्री ही अप्लाई करना है। अब इसमें सिलेक्शन प्रोसीजर कैसा होगा वो बता दें। इसमें जो आपकी मेरिट है वो बनेगी टेंथ के परसेंटेज के बेस पे। अगर आपके टेंथ में 50 परसेंट मार्क्स हैं तो आपको बयालीस पॉइंट पाँच अंक दिए जाएंगे। इसमें बयालीस पॉइंट पाँच अंक दिए जाएंगे क्योंकि 85 का आधा हो जाता है डायरेक्टली। और इसके अलावा जो 15 नंबर है वो यहाँ पे दिया है। यदि आप पिछड़ा क्षेत्र या पंचायत से हो तो आपको एक नंबर मिलेगा, बीपीएल से हो तो आपको 2.5 मार्क्स मिलेंगे। तो इसमें कुल मिला के 15 नंबर ये है। ये सारे सर्टिफिकेट यहाँ पे इन्होंने लिखा है, उनसे ही यहाँ पे ये होने चाहिए सिग्नेचर के साथ में। अगर आप किसी और से सिग्नेचर से करके लाते हो तो वो वैलिड नहीं माने जाएंगे। जैसे कि गैर रोजगार रोजगार प्रमाण पत्र, यानी कि आपके परिवार में कोई भी गवर्नमेंट जॉब में नहीं है तो यहाँ पे 2.5 मार्क्स मिलेंगे यहाँ पे। और वो सर्टिफिकेट आपका उपमंडलीय अधिकारी, नायब तहसीलदार के साथ सिग्नेचर होना चाहिए, तभी वो वैलिड माना जाएगा। तो कुल मिला के हंड्रेड मार्क्स हो जाते हैं और उसी के बेस पे आपकी मेरिट लिस्ट यहाँ पे बनेगी और आपकी सिलेक्शन होगी। अब बात करते हैं यहाँ पे अभ्यर्थी द्वारा अधियाचित श्रेणी को मूल्यांकन के बाद बदलने की अनुमति नहीं दी जाएगी, यानी कि श्रेणी का दावा इसमें इन्होंने बताया है। इसके अलावा हम बता दें आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे फिल करना है। यहाँ पे ये वाला आपको फोटो स्टेट कराना है और ये फिल करना है। यहाँ पे अपना नाम लिखना है, पासपोर्ट साइज की फ़ोटो लिखनी है, फोटो पेस्ट करनी है यहाँ पे। और यहाँ पे आपको अपने ज़िले का नाम जिसमें आप अप्लाई कर रहे हो, जैसे कि अगर मंडी में अप्लाई कर रहे हो तो मंडी लिखना है, शिमला या सोलन, सिरमौर जहाँ पे अप्लाई करोगे वो। पिता का नाम लिंग लिखना है, जन्म तिथि तिथि लिखनी है, डेट ऑफ बर्थ, और पत्राचार हेतु पता यानी कि क्रॉस्पॉन्डेंस एड्रेस लिखना है, अपना एड्रेस होगा यहाँ पे। स्थायी पता अपने घर का पता, या यहाँ दोनों पे आप सेम लिख सकते हो। और उसके अलावा एक जनवरी 2020 को आपकी कितनी आयु है, अगर यदि आप 30 वर्ष कंप्लीट करते हो तो 30, अगर 25 कंप्लीट करते हो तो 25, 45 साल तक ये आप भर सकते हो। राष्ट्रीयता नेशनैलिटी यहाँ पे भारतीय लिखना है या इंडियन कुछ भी लिख सकते हो, इंडियन या इंग्लिश या हिंदी में। उसके अलावा यहाँ पे परीक्षा का नाम लिखना है, टेंथ बोर्ड लिखना है, एचपी बोर्ड धर्मशाला। कुल अंक आपने कितने हैं यहाँ पे, कुल अंक 700 होते हैं। प्राप्त अंक जैसे कि आपने अगर फोर नाइन्टी किया है तो यहाँ पे फोर नाइन्टी और प्रतिशत हो जाता है सेवेंटी। तो इस तरह से आप यहाँ पे लिख सकते हो अपनी क्वालिफिकेशन सारी। और रोजगार कार्यालय पंजीकरण संख्या, अगर आप अनएम्प्लॉयड है तो आपको यहाँ पे रोजगार कार्यालय से जो आपके पास एक रिसिप्ट होती है उसका नंबर यहाँ पे डाल देना है। उसके अलावा यहाँ पे मूल निवासी होने का प्रमाण पत्र जो भी आपका बोनाफाइड हिमाचली होता है। उसके अलावा आपकी अगर कैटेगरी है एससी या किसी ईडब्ल्यूएस में भी आते हैं, ईडब्ल्यूएस का भी होगा तो आपको यहाँ पे उसका लगाना है। आरक्षित श्रेणी उन्होंने लिखा है जाति प्रमाण पत्र के लिए। अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आपको यहाँ पे मेंशन कर देना है कि मेरे पास इतने साल का एक्सपीरियंस है, मैं यहाँ पे जॉब करता था। अगर आप कोर्ट से दंडित हुए हैं यानी कि कोई मुकदमा चला है तो भी लिखते हैं यहाँ पे, आपका पूर्ण पूर्ण विवरण आपको यहाँ पे देना पड़ेगा। अगर कोई केस चल रहा है आपके ऊपर तब भी आपको लिखना पड़ेगा। और यहाँ पे क्या लिखना है, मैं आपका नाम जैसे कि मनोज कुमार सुपुत्र, सीधे आपके फादर का नाम मनोज कुमार, गांव आपका गांव, अपने गांव का नाम, डाकघर लिखना है, तहसील लिखना है, जिला मंडी लिखना है, मंडी या शिमला जहाँ के आप हो आपका अपना लिखना है, मंडी नहीं लिखना है। तो यहाँ पे लिखना है पूरा। और यहाँ पे स्थान अपना लिखना है, जैसे कि अगर आप सिरमौर के नाहन से हो तो नाहन लिखना है। दिनांक जब आप यहाँ इस फॉर्म को पोस्ट कर रहे हो तो वहाँ की डेट और यहाँ पे सिग्नेचर कर देने हैं। तो ये कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म आपको भेजना है। इसके साथ आपको डॉक्यूमेंट भी अटैच करने पड़ेंगे जो जो आपने इसमें लिखे होंगे। इसके अलावा ये भी आपको यहाँ पे भरना पड़ेगा, इन्होंने दिया है उम्मीदवार द्वारा भरे जाने के लिए। तो 85 मार्क्स जैसे कि मैंने आपको बताया, उसमें से आपको कितने भी परसेंटेज है वो कैलकुलेट करके आपको यहाँ पे भरना है। अगर आपको नहीं पता है तो आप कमेंट कीजिए, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए। उसके अलावा जो भी पंद्रह नंबर हैं उसके अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट है, जैसे कि अगर आप यहाँ पे फोर्टी परसेंट से ज़्यादा फिजिकली हैंडीकैप्ड है, आपके पास मेडिकल सर्टिफिकेट है, तो यहाँ पे वन मार्क्स आपको लिखना है। बीपीएल है तो टू पॉइंट फाइव मार्क्स, और ये इसका भी जीरोक्स करके आपको भेज देना है। यहाँ पे अपने सिग्नेचर करने हैं, नाम लिखना है, पता, और यहाँ पे आपको इसको अटैच करके जिस एड्रेस जिस एड्रेस पे हमने बताया है उस पे भेज देना है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, और ये जो एप्लीकेशन फॉर्म और एडवर्टाइजमेंट है ये आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देखने को मिलेगी। अगर फिर भी कोई दिक्कत आती है तो कमेंट करें, हम आपकी पूरी तरह से सहायता करेंगे इस फॉर्म को भरने के लिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सबका धन्यवाद।